हाथ में चाई की प्याली है और खुद पर पुलिस वाला होने का कुरूर कुछ भी करने की आसादी फिर वो चाहे कानून के दायरे में आता हूँ या नहीं सामने बैठी लड़की शायद ये सब समझ रही होगी तभी चुपचाप है बस टक टकी लगाई सब कुछ देख रही है ये सोच रही होगी कि गिरफतारी के कई तरीके तो देखे थे लेकिन ऐसा सुलूग क्यूं कमर में रसी बांध कर थाने क्यूं लाया गया आखिर कानून में भी तो ऐसा करने की इजाज़त नहीं है मामला अलवर का है जिसकी कमर में रसी बांध कर अरेस्ट किया गया है उसका नाम अपर्णा है इसके घरवालों पर दहेज के लिए परिशान करने का आरोप लगा आरोप लगाने वाली लड़की जारखंड की है इसलिए एक्शन लेते हुए जारखंड पुलिस अलवर पहुची पुलिस को देख कर घरवाले फरार हो गए बस अपढ़ना रह गई डर के मारे ये पडोस के घर में छुप गई इस पर पुलिस वालों को इतना गुस्सा आया कि इसकी कमर में रसी बांध कर पूरे मोहले के सामने घसीटते हुए ले गई अरेस्ट करने के बाद शहर के ही एक हॉस्पिटल में मेडिकल टेस्ट कर आया और फिर इसी तरह से रेलवे स्टेशन भी ले गए अपड़ना ने गलती की है या नहीं ये तो जांच का मामला है लेकिन कानून के हिसाब से गिरफतारी के समय महिला को हतकड़ी नहीं लगाई जा सकती यहां हतकड़ी तो नहीं लगाई गई लेकिन उससे भी बुरा परताफ किया गया ऐसे में वीडियो सामने आने के बाद पुलिस के इस एक्शन पर सवाल उठने लगी है दैनिक भासकर डॉट कॉम की रिपोर्ट